बड़ी शुन्दर बात बताई गई है सत्संगत और हरिकता तुलशी दुरु लबद्वए सत्दारा और लच्छमी ये पापी क्यों घर हो सत्संग बड़ी नसीब से हमें प्राप्त होता है प्यारे बहागवत का दसम इसकंग पहले अध्याय का ये पचासवा इसलोग क्या कह रहा है सुनिए गाए विपर्यायुबाकिमम वईश्यादं गतिधार तदु रात्यया उपश्थितों निर्वतेत निर्वतह पुनरापतेतं बताया गया है इस इसलोग का भावर्द क्या कह रहा है बेतहता की गति बड़ी दुरत्य है सामने आई बश्थि निकल जाए और जिसकी आसा नहीं वह सामने आ जाए क्या सुचते हैं और क्या हो जाता है एक समय एक कभूतर और एक कभूतरी आकास में मेरे सज्जन उड़ रहे थी उस समय एक बाद ने उनका पीछा किया कभूतरी ने कहा स्वामी यह बाद मड़रा रहा है चलो गोशला में रहेंगे कभूतरी ने कभूतर से कहा बाद के वह से वह जोड़ा उतर रहा है पर नीचे क्या देखा है एक ब्याद धनसुबाद लेकर के खड़ा है इस जोड़े को मार करके अपने कुटम का पालन करे कभूतरी ने ब्याद को देखकर बोली स्वामी हमारा अंतकाल आ गया है देखिए यह बाद उपर मड़रा रहा है और यह ब्याद नीचे कड़ा है अब कहा जाए हम अब बच्छने वाले नहीं है उसी समय एक सरफ निकल करके आया और उसने ब्याद को डश लिया मेरे सज्जनों प्रभू ही बचाने वाला है ब्याद का निसान चूग गया तीर उपर उड़ते हुए बाज में लगा इस प्रकार से मेरे सज्जनों ब्याद भी मर गया और बाज भी मर गया वह जोड़ा सकुशल अपने गया है कभी नहीं यारे ज्यादा नहीं तो धोड़ा तो हमें हरीगा भजन करना ही चाहिए यह हमारा कर्टब्य है चलो 24 गंटे में से भगवान ने इतनी शूच दी है कि कम से कम हमें पांच मिनट हरीगा भजन करना चाहिए लेकिन क्या बताया जाए इंसान कौन समझाय थे जए ओ बुक्ती का कोई तो यतन कर ले बुक्ती का कोई तो यतन कर ले रे रूज थोड़ा थोड़ा धरी का भजन कर ले रे रूज थोड़ा थोड़ा धरी का भजन कर ले मुक्ती का कोई तो यतन कर ले रूज थोड़ा थोड़ा हरी का भजन कर ले रूज थोड़ा थोड़ा हरी का भजन कर ले और क्या बताया है मेरे भगवत प्रेमियो ध्यान से सुनना कभी ने बड़ी सुन्दर बात लिखी है भक्ती करेगा तो बड़ा ही शुक पाएगा भक्ती करेगा तो बड़ा ही शुक पाएगा भक्ती से अंदर का महल धुल जाएगा ओ आत्मा के साथ साथ मन कर ले रोज थोड़ा थोड़ा हरी का भजने कर ले प्यारे भक्ती करोगे तो बड़ा ही शुक मिलेगा क्योंके भगवान नाम से इस दुनिया में कोई भी सच्चा सुप नहीं है और क्या आरे संगत कर अच्छे लोगों की संगत कर अच्छे लोगों की दवा मिल जाएगी सबी रोगों की ओ संगत कर अच्छे लोगों की दवा मिल जाएगी सबी रोगों की रोद सेत खुद को दपन कर ले रोज थोड़ा थोड़ा हरी का भजन कर ले अगर हम अच्छे लोगों की संगत करेंगे ना तो हमारा जीवन भी अच्छा होगा और सबी रोगों की दवा मिल जाएगी प्यारे और क्या भक्तों की जग में यही है निशानी भक्तों की जग में यही है निशानी सत्य बचन और मीटी बानी भक्तों की जग में यही है निशानी सत्य बचन और मीटी बानी अच्छे और सच्छे तू करम कर ले रोज तोड़ा तोड़ा हरी का भजन कर ले अच्छे और सच्छे करमों पर हमें ध्यान देना चाहिए सत्य और भक्ती के पत पर चल रे ओ जग के अंदेरे से बाहर निकल रे सत्य और भक्ती के पत पर चल रे आत्मा से परमा तुमा मिलन कर ले रोज थोड़ा थोड़ा हरी का भजन कर ले मुक्ती का कोई तो यतन कर ले रोज थोड़ा थोड़ा हरी का भजन कर ले रोज थोड़ा थोड़ा हरी का भजन कर ले रोज थोड़ा थोड़ा हरी का भजन कर ले हाथ तो आईए मेरे बहुत प्रैमियो इस संगीत और स्वसंद के वहाँ पर हमें बड़ी ही सुन्दर बार बताई गई ये मानव का जनम बड़ा ही अन्मूल है और वार वार मिलने वाला नहीं है ये मौका कभी हमें गवाना नहीं चाहिए क्या बताया है बड़ाई सुन्दर अश्लोक और बड़ाई सुन्दर प्रशन आये से सुलुभा युधि विप्रेशे है निवरता इस्तन तुझ जयहा नतता तीर्थ आयाते श्रद्याय ये धनन्त्य जहा मेरे भागवत्मा प्रेमियों ये भागवत्मा बहुत सुन्दर इस्लोक है आठवे इसकंद बीश में अध्याय का ये नौमा इस्लोक है कहते ही जिस समय बली महराज को सुक्र जी ग्रहनीती बता रहे थे उस समय बली राजा ने दान की महमा का वर्डन करते हुए कहा गुरू जी ऐसे लोग संसार में बहुत हैं जो युद्ध में पीट दिखाकर और अपने प्राणों की आहूती दे देते परन्तु ऐसे लोग बहुत दुल्व हैं जो सद्वात्र मिलने पर धनका दान कर राजा बली में कितनी सुन्दर बाद कहीं मेरे पैरे सुनियेगा बास्तम में राजा बली ने यह इतार्थ बाद कहीं इसमें हम बलका ही एक चरित्र आपके सामने कहते हैं पूर्व जर्म में यह राजा बली कुँ थी बताया जाता है पूर्व जर्म में बली एक महापापी जुआरी थे यह सदाप पराई इस्त्रियों में आसक्त रहते थे एक दिन नहोंने खपड़ पूर जुए में ओ सारा धंजी दिया फिर एक सुंदर पान भीड़ा सजाकर के गंद माला सामिदी लेकर के अपनी प्रियसी एक बैस्या को देने के लिए उसके घर के और चल जाए राष्टे में पैर लड़ खड़ा गए प्रद्वी पर गिर गए कुछ समयभाद जहुआ हो साया तब तब शायत खड़े हुए बस्तुओं को लेकर के क्या करते हैं कि उन्हें सिभजी पर चला देते ये कोई पूर पुंड था जो ऐसी बुद्धी हो गई जीवन में केवल एक ही पुंड किया लेकिन बरने के बाद जब यमराज की सभा में पहुँचे राज जी सभा में पहुँचे तो यमराज ने इनको भटकार दिया अरे मूर्ख तुने अपने जीवन में पाप करम के कारण नरक का भोग होने का निच्छे कर लिया इसलिए तु जा नरक भोगेगा तब उसने कहा महराज मेरा कोई भी पुंड हो उसका बिचार करिए यमराज ने देखा भाई तेरा एक पुंड है तुने जमीन पर पड़े गंद पुष्प भगवान संकर पर छड़ाये हैं इस पुंड फल से तुझे सरफ तीन घडि के लिए इंदराशन मिले तुझे तीन घडि के लिए इंदराशन मिले अब तो मेरे सजनों इतना कहा प्रभुतव तो पहले मैं अपने पुंडय के फ़ल को भूबूना चाल जाब उस जवारी को यहम राज ने तीन गड़ी के लिए इंदराशन पर बिठा दिया महराज जब तीन गड़ी के लिए इंदराशन पर बिठा दिया यानि इंद्र के आशन पर बैठते ही उसने देना प्रारम कर दिया अगस्त जी को एरावत्थाती दे दिया विश्वा मितर जी को उच्छे स्रवा घोड़ा दे दिया ज्वारी ने काम देहन गाए वशिष जी को दे दी चिंता मड़ी रतन गावल रिशी को दे दिया तेजसी यानि सभी रिश्यों को अलग अलग उसने अपना कलब रच्छ आदि सब कुछ दान कर दिया तीन गड़ी के बाद सुरग से वो चला गए इधर में इंद्र देव तालोड करके आई इंद्र देव ने देखा अरे गुरुदेव मेरा यहां ना एरावत हाती है ना कुछ दान करके चला गया इधर में जब राजा एक वार जो इंद्र थे यहम्राज के पास में गए और बोले आपने एक ज्वारी को मेरे सिंगासन पर कैसे बिठा दिया यहम्राज ने कहा इंद्र तुम बड़े हो मूर्खो अरे तुम सदेव राज के लालची रहे हो इस जराज में क्या रखा है जराज तुम उससे कुछ सीख ली दिये वो तीन गड़ी के लिए बैठा लेकिन उसने सब कुछ दान पुन और धरम कर दिया सजनो आगे चल कर उसका जीबन बन गया वो बहरोचन के यहां पुत्रूप में बली पुत्र बना और बहरोचन भी बहुत बड़े दानी थे उन्होंने भी अपना सीख काट करके दान में दी दिया थे तो मेरे सजनो आपने ध्यान दिया होगा यह जीवन बड़ा अनमूल है जब कभी कोई ऐसा मौका मिले तो उस मौके का लाव उठाना चाहिए अगर आप धनवान हो तो दानपुन धर्म कीजिए पता नहीं कब धनक साथ छोड़ करके हमारा चले जाए इसलिए यह जीवन अनमूल है सुनिएगा भजन के द्वारा हाँ तो लीजिए मेरे भजनों के ब्रहम्योग यह मानुस जनम बड़ा ही अनमूल है इसे योही हमें गवाना नहीं है हाँ दर अध्यान रखना है कितनी सुन्दर बात लेकिया कभी नहीं मानुस जनम अनमूल रे इसे मिटी में ना रोल रे अब तु मिला है फिर ना मिलेगा कभी नहीं कभी नहीं कभी नहीं रे मानुस जनम अनमूल रे इसे मिटी में ना रोल रे अब तु मिला है फिर ना मिलेगा कभी नहीं कभी नहीं कभी नहीं रे क्या पता फिर किशियोनी में जाएं प्यारे इसलिए ये मानँ जनम जो मिला है प्रभू का ध्यान कीजिएगा अर तूसत संग मी आया कर गीत प्रभू के गाया कर अर साम सवेरे बैठ के भाई ध्यान हरी में लाया कर अर तूसत संग में आया कर गीत प्रभू के गाया कर साम सवेरे बैठ के भाई ध्यान हरी में लाया कर न लगता है कुछ मोल रे अब तू मिला है फिर न मिलेगा कभी नहीं कभी नहीं कभी नहीं रे मानस जनम अन मोल रे इसे मिटी में ना रोल रे अब तु मिला है फिर ना मिलेगा कभी नहीं कभी नहीं कभी नहीं रे और क्या बता है प्यारे अरे तु है बुल बुला पानी का मत करना जजवानी का नेक कमाई कर ले भाई पता नहीं जिन्दगानी का अरे तु है बुल बुला पानी का मत करना जजवानी का नेक कमाई कर ले भाई पता नहीं जिन्दगानी का मीटा सब से बुल रे अब तु मिला है फिर ना मिलेगा कभी नहीं कभी नहीं कभी नहीं रे या प्यारे जिस प्रकार से बारिस होती है ना जो पानी का बुल बुला बारिस का बुल बुला ऐसे हमारी तुमारी जिन्दगानी है ये जवानी योही नहीं गभानी है क्योंकि सच्चे बेरागी परिच्छा जवानी में ही होती है मतलव का संचार है इसका ना इतवार है सबल सबल कर कदम धरो भुल नहीं अंगार है मतलव का संचार है इसका ना इतवार है सबल सबल कर कदम धरो भुल नहीं अंगार है मन की अखियां खोल रे अब तुमिला है फिर ना मिलेगा कभी नहीं कभी नहीं कभी नहीं रे मन सजनम अनमो ले इसे मिटी में ना रो ले अब तुमिला है फिर ना मिलेगा कभी नहीं कभी नहीं कभी नहीं रे कभी नहीं कभी नहीं कभी नहीं रे आएए गौर करते हैं इस संगीत और सत्संग के महा संगम में बढ़ी संदर बात कभी नहीं लिखी है कलम को उठाया देखिए जो म्रत्य है वो किसी न किसी बहाने से आती है कहते हैं न कि मौत बहाना चाहती है बताया जाता है यह एक बार जंगल में आखेट करने जब जंगल में आखेट करने के ले गए तो उनके दो सफाई थे उन्हें कहीं भी कोई शिकार नहीं मिली जब लोट करके वापस साने लगे तो उन्होंने अपने दोनों सिपाईयों को एक कुए पर बावरी पर जल लेने के लिए भेजा लेकिन उन सिपाईयों ने एक औरत के रोने का रोधन सुना वो बिलाब कर रही थी आज उस इस्तरी का बिलाब सुनकर के वो दोनों सिपाई उसके पास में पहुँच गए और कहने लगे हे दिवी आप क्यों रो रही हो क्या बात औरत ने कहा अरे इस दुनिया में मेरा कोई भी नहीं है मैं तो इतनी बड़ी अभागिन हूँ अब मैं कहा जाऊं और किसके सहारे जी हूँ क्योंकि ये दुनिया बड़ी निरिदय है इस दुनिया में मेरा कोई भी नहीं दोनों भाईयों ने सोचा और बिचारा बड़े भाई ने कहा आप चिंता न करो मेरे साथ चलो मैं तुम्हें अपने साथ में डखूँ वहां से आगे बढ़े लेकिन क्या होता है वो औरत कहने लगी मुझे बहुत तेज भूँक लग रही है मेरे लिए खाने की विवस्ता करो तो छोटे भाई को वहां छोड़ दिया और बड़ा भाई गाउं में नजदी की भोजन की तलास में निकल गया अब तो उस औरत ने क्या कहा छोटे वाले भाई से कहा देख मैं तुझे पसंद करती हूँ मैं उसके साथ नहीं रह सकती छोटे भाई ने कहा नहीं आप तो मेरी मा के समान हो मेरी भावी हो मैं तुम्हें कभी इस द्रश्टी से नहीं देख सकता बार बार मना किया लेकिन वो वरत नहीं मानी अंत में छोटा भाई बिवस हो गया उसने मना कर दिया मैं तो मैं कभी स्विकार नहीं करूँगा तो उसने अपना त्रिया च्रित्र दिखाया सारे वस्त्रोर फाड लिए आवुशड इधर उधर कर दिये जैसे ही बड़ा भाई लोट करके आया चिला चिला करके कहने लगी अरे तुमारे छोटे भाई ने तो मेरा अपमान कर दिया मेरी जद लूट ली इधर में क्या होता है दोनों भाईयों में घगडा हुआ दोनों पर तलवार थी और आपस में दोनों मर गई इधर में वो औरत क्या करती है कि रीच बन गई क्या बन गई रीच बन गई लेकिन राजा बिक्रमाजित पीछा करता हुआ चले आ रहे थे उन्होंने देखा ये रीच बन करके आगे बड़ी एक लकड हारा वेचारा जंगल में एक पेड़ पर लकड़ी काट रहा था उसी डाली पर ये रीच पहुँच गया आज उसने रीच को देखा तो देखते ही वो नीचे गिर गया बहभीत हो गया और उसकी म्रत्यू हो गई अब रीच ने क्या किया कि उसके बाद वो सरफ बन गया सरफ बनने के बाद वो सीधा नदी की धार में पहुच गया उस नदी में एक नाव जा रही थी उसमें बहुत सारे यात्मिगड बैटी हुए जैसे ही उस सरफ ने नाब की सीध लगाई तो सरफ को देख करके जो यात्मिगर थे वो घवडा गई जैसे ही वो इधर उधर हुए नाब फलट गई सभी उस नदी में डूब करके मर गई राजा बिक्रमा जेत्य चक्षित रहें के सूशित लगी ये है कौन मुझे जानना चाहिए पीछा करते करते पास में आगए अब वो सरफ क्या करता है कि वो साधू बन दे साधू का भेश तहाड करके जैसे ही आगे बढ़ा अब तो हाथ जोड़ करके राजा बिक्रमा जित्य आगे खड़े हो गए है प्रवू आप कौन हो मैंने आपकी सारी लीला देखी मुझे अपने हसलिय सरूप के दरसन कराईए आप है कौन कहा बच्चे तुझे मुझे क्या करना मैं अपना काम कर रहा हूँ और तू अपना काम कर तू यहाँ मुझे सवाल जवाब मत कर कहा नहीं महराज मुझे बताईए आप है कौन जब नहीं माने राजा विक्रमाजित बार बार पूछने लगे तो सादू ने कहा है बच्चे तुझे नहीं पता है मैं हूँ काल मैं काल हूँ जिसका समय जिस बहाने से जिसकी मृत्यू होती है मुझे वही भेश धाल करना होता है और मैं उसकी मृत्यू कर देता हूँ तो प्यारे जिसकी मौत जिस प्रकार से होती है समय के अनुशार काल उसी भेश में आता है आसाओं का हुआ खात्मा दिल की तमन्ना बनी रही और जब परिदेशी हुआ रवाना संदर काया पड़ी रही क्या बताया है कभी ने बड़ी संदर बात है सुनिये गा बताया है प्यारे मन मरान माया मरी और मर मर गया शरीर आसा खिष्णा ना मरी यों कह गया कभी जाना तो एक दिल शप्व है और कैसे आसाओं का हुआ खात्मा दिल की तमन्ना बनी रही जब परदेशी हुआ रवाना सुन्दर काया पड़ी रही जब परदेशी हुआ रवाना सुन्दर काया पड़ी रही यारे जिस प्रकार से हम पुराने वश्ट उतार करके नए वश्ट धार कर लेते हैं उसी प्रकार से यह आत्मा भी एक सरीर को छोड़ करके दूसरे सरीर में चली जाती है आसाओं का हुआ खा तुमा दिल की तमन्ना बनी रही जब परदेशी हुआ रवाना सुन्दर काया पड़ी रही क्या बताया है एक पंडित जी अपने घर में पत्रा देखा करते थे जनम मरण के जनम कुंडली लेका जोका करते थे जब मरने का तायम आया पूती उनकी धरी रही जब परदेशी हुआ रवाना सुन्दर काया पड़ी रही जब परदेशी हुआ रवाना सुन्दर काया पड़ी रही चारे जो समय को देखते हैं उनको खुझ अपने समय की नहीं पता है के हमें कब जाना है वो पोती पत्रा पड़ी जी की धरी रह गए और क्या बताया है एक सेटी जी दुकान पे बैटे गठा नपास सब जोड रहे किस से हमको कितना लेना वही के पन्ने मोड रहे किस से हम को कितना लेना वही के पन्ने मोड रहे काल वली का लगात माचा कलम कान पर धरी रही जब परदेशी वारवाना सुन्दर काया पड़ी रहे जब परदेशी हुआ रवाना सुन्दर काया पड़ी रहे एक डॉक्टर अपने घर से करन दवा तयार हुए दवा उठा कर बैग में रख ली मोटर कार सवार हुए पिशली कार गिरी गड़े में दवा बैग में धरी रही जब परदेशी हुआ रवाना सुन्दर काया पड़ी रहे जब परदेशी हुआ रवाना सुन्दर काया पड़ी रहे प्यारे जो दूसरों को दवा देने वाले हैं वो भी खोज अपने पास दवा होते हुए अपनी जहान बचा नहीं पाते समय बड़ा वलवाना इसलिए बताया है क्या वाह वाह रे क्या कहूं भाई पीसर की है यही गति जिसको जिस्टा यह महें जाना फरक नहोगा एक रति जिसने प्रवु का ध्यान किया है जिसने हर का नाम लिया है उसकी कमाई खरी रही जब परदेशी हुआ रवाना सुंदर काया पड़ी रही आसाओं का हुआ खात्मा दिल की तमना बनी रही जब परदेशी हुआ रवाना सुंदर काया पड़ी रही जब परदेशी हुआ रवाना सुंदर काया पड़ी रही जब परदेशी हुआ रवाना सुंदर काया पड़ी रही हाथ तो लीजिये मेरे भगवत प्रेम्यो इस संगीत और ससंग की दुनिया में आपके लिए प्यार वरा नमस्कार रूने से कुछ नहीं होने वाला प्यारे है हम मुठी बहान करके आये थे और मुठी बहान करके ही जाएंगे हाथ पसार के जाएंगे ना कुछ लेकर के आये थे और ना कुछ लेकर के जाएंगे हमारी साधना प्राय सुनिये गया दिहन से प्यारे प्राय हम जितना भजन भगवान का करती है उससे कई गुना अधिक संसार का भजन करती है अब आप सोच रहे होंगे कि संसार का भजन कौन सा होता है यह धन की इच्छा, इस्त्री की इच्छा, परवार की इच्छा, बड़पन की इच्छा ना जाने कितनी आश्रक्या यह संसार का भजन तो है प्यारे हम जितनी इच्छा भगवान को पाने की करते हैं उससे कई गुना अधिक हम इच्छा संसार को पाने की करते ही प्यारे हम जितनी दास्ता भगवान की सुकार करते हैं उससे कई गुना अध्क दास्ता अपनी इंद्रियों को संसार के भोगों के लिए करते हैं रात्री में सो जाते हैं हमारी इंद्रियां हमें बिचलित करते हैं संसार के भोगों के लिए हम कितना चिंतन करते हैं कितना ध्यान करते हैं चार पाई पर पड़े होंगे लेकिन फिर भी रोगी होंगे लेकिन फिर भी हम भोगों का चिंतन करते रहते हैं जरा सोचिएगा प्यारे जितनी ब्याकुलता भगवान को पाने की करते हैं उससे कई गुणा अधिक ब्याकुलता हम अपने संसार के सुखों को पाने की करते हैं हम तुम करते हैं भगवान को पाने की ब्याकुलता लेकिन उससे कई गुणा संसार के सुखों को पाने की भी ब्याकुलता रहते हैं आपको पता है, सूचते हैं भगवान एक गाड़ी हो, इसी का मकान हो, अच्छा मकान हो, दिल्ली में पिलोट हो, बेटी की साधी हो जाए, बेटा की साधी हो जाए, मेरे पास बहुत सारा धन हो, सारी बिवस्ताय हो, यह हम सोचते हैं, इस ब्याकुलता में हम हमेशा रहते ही जब तक हमारी प्रात्मिक का यानि भगवान की अपेच्चा ये नश्वर देः और संसार है वश्चुत है हम सच्चे सादक नहीं हो सकते अगर सच्चे सादक बनना है तो प्यारे इस मोह माया को त्याग ना होगा इन्हें विश्वासनाओं को त्याग ना होगा ब्रंदावन की ब्रच्चि को मरमु न जाने को डाली डाली और पात पे शिरी राधे इराधे हो न जाने कितनी बार हम ब्रंदावन होगे लेकन आज तक हमें विश्वासनाओं नहीं मिले जिसकी डाल डाल पर पात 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 शिराधे राधे होती है समझने की बात है प्यारे इस दोए को हम खुद कई बार बोलते हैं सुनते हैं लेकिन कहा हैं वो ब्रच जिसकी डाल डाल पर शिराधे राधे राधे ब्रंदावन में कहा हैं किस जगह है लेकिन प्यारे समझने की बात है वो ब्रंदावन में नहीं है वो हरिद्वार में नहीं है वो नासुक में नहीं है वो जैन में नहीं है वो पेड क्या है और कहा है वो पेड हमारा तमारा सरीर है इस सरीर हर एक इंद्री पर हर एक स्वांस पर रादे का नाम लग लिना है हमें तभी ये भव बादाएं कटेंगी तभी रोने से छुटकारा मिले आईए इस भजन के द्वारा सुनते हैं यारे रोने से कुछ होने वाला नहीं है क्या हम तो साथ में लेकर के आये थे क्या हम तो साथ में लेकर के जाएंगे नहीं खाले हाथ आये थे और खाले हाथ दी जाएंगे स्रब हमारे जो कर्म है वही हमारे साथ जाएंगे भले और बुरे इसलिए कभी ने बड़ी सुन्दर बात लगी है यहां से सुनिएगा इस संगीत और सर्षंग के महापरमय रोता क्यों बंदे साथ क्या लाया बंद मुठी थी जब यहां आया रोता क्यों बंदे साथ क्या लाया प्यारे यह मुठी जो है बंदी जाएगे रोता क्यों बंदे साथ क्या लाया रोता क्यों बंदे साथ क्या लाया बंद मुठी थी जब यहां आया रोता क्यों बंदे साथ क्या लाया खरी मुठी यारे जो हम करते हैं वो लेखा जो का सब डाटा मेरे ठाकर कीया हैं इसलिए ही हमाद सोचना के हम दुनिया वालों को पागल बना सकतें लेकिन उस ठाकर को नहीं प्रभू को नहीं हर किताबों में बात मिलती हैं हर किताबों में बात मिलती हैं न कोई लाया ना ले जाएगा खाली हातों ही चला जाएगा प्यारे खाली हात आये हैं और खाली हात भी चले जाएगे इसलिए हमें अपने कर्मों को सुधार ना हैं अपने कर्तव्यों को सुधार ना हैं और क्या वताया है यह जहां श्रम हे बात पकी है यह जहां भ्रम हे बात पकी है जो यही भूला धोका खाएगा एक दिन यों ही चला जाएगा यारे ब्रह्म में रहने से कुछ होने वाला नहीं है इसलिए जाग जाईए अगर आप ब्रह्म में रहे तो धोके में रहे जाओगे और इस दुनिया में भटकते रहे जाओगे और क्या बताया है लाश्ट बंद में उम्र सारी गई है बातों में उम्र सारी गई है बातों में बाकी काटी है तू निरातों में सोचले बंदे हाथ क्या आया ना मिरी माया ना बच काया बंदे रोता क्यों साथ क्या लाया क्या आया रोता क्यों बंदे साथ क्या लाया बंद मुठी थी जब यहां आया रोता क्यों बंदे साथ क्या लाया हतो लीजे बड़ी सुन्दर बात वताई गई है विद्वानों के द्वारा हम तुम मोह माया में पशे हुए पड़े हैं ये मेरा बेटा ये मेरी बेटी ये मेरा भाई ये धंदौलत लेकिन सब कुछ यहीं रहे जाएगा कुछ साथ में जाने वाला नहीं है प्यारे क्योंके हमारे जो दत्तत रिधेना उन्होंने चोवीश गुरू बनाई बताया गया है कि उन्होंने एक कबूतर और कबूतरी को भी गुरू बनाई गौर की दिएगा के एक कबूतर और कबूतरी का बड़ा ही सुंदर जोड़ा एक जंगल में एक ब्रच पर रहा करता था मेरे सज्जनों बड़ा ही प्रेम करते थे आपस में समय गुजरता गया उनके जीवन में एक उने पुत्र फ्राप्त हुआ अब दोनों सुवह होते ही अपने बच्चे के लिए दाने की खोज में बाहर चले जाते हैं साम को आकर के अपने बच्चे को अपने बड़े प्यार से भोजन खिलाते हैं दाना खिलाते हैं एक दिन क्या होता है जब इधर में कबूतर और कबूतरी बाहर निकल गए एक बहेली आया उसने जाल बिचाया दाना डाला और बहुत सारे पच्ची उस जाल में पस गए ये कबूतर और कबूतरी का बच्चा जब इसने देखा दाना तो ये भी लालच में आ गया बहुत देर हो गई देखते देखते और इससे भी रुका नहीं गया ये भी उस जाल में कूंद गया और पस गया आगे आगे बताया मेरे सज्चनों के जब कबूतर और कबूतरी लोट करके आए उन्हें अपना बच्चा नहीं नजर आया इदर उदर देखने लगे बड़े चिंतित होने लगे लेकिन कबूतरी की नजर नीचे गई तो उसने देखा कि हमारा बच्चा तो जाल में फस गया कबूतरी रोने लगी लेकिन कबूतर ने समझाया अरे क्यों रो रही है ये रोना दोना बंद कर दे कि अब पागल हो गई है तुझे नहीं पता है अगर हम और तुम रहेंगे तो ये बच्चा तो फिर हमें भगवान की गरपास से मिल जाएगा इसलिए अब तुझ सांत हो जा नाना प्रकार से समझाया लेकिन वो कबूतरी कहने लगी मेरी आँखों के सामने मेरा बच्चा काल के मुह में जा रहा है और मैं देखती रहूं तो ऐसा कभी मुझ से होगा नहीं मा की ममता आज वो कबूतरी अपने बच्चे को बचाने के लिए कूंद गई लेकिन वो भी उस जालम है पस गई मेरे प्यारे कबूतर देखता रहा शोचने लगा मैं क्या करूं कहां जाओं लेकन देखियेगा ये माया कितनी प्रबल होती है जो कबूतर अपने शुच दे रहाplease समझा रहा था कभुतरी को आज वह भी क्या शोचनी लगा अब मैं अकेला क्या करूँगा जी करके मेरा बच्चा मर गया मेरी पत्नी मर गई और मैं अकेला जी करके क्या करूँगा अन्त में गत्पा सर्जनों वो भी खूंद गया वो भी जाल में पस गया वो भी बचा नहीं पाया जीव किस प्रकार से मोव माया में पस जाता है ये मेरा भाई ये मेरी मा ये मेरी बेटी ये मेरा बहन ये मेरा भाई ये जूंटे रिष्टे नाते हैं प्यारे कोई भी किसी का नहीं है इस संसार में एक राम का नाम का बजन ही प्रवु के नाम का बजन ही हमारा तुमारा सचा साती है और क्या बताया है इस बजन के द्वारा गोर करिए न एक दिन हमें और तुम्हें निकुत लिए बेटी सभी छोड़का के चली गएंगी यारे जिन पर हमें गर्व है जिनें हम अपना कहते हैं वो भी एक दिन छोड़ करके चले गएंगे अरे पाले सुआ उड़ी जाएंगे कव दिन पाले सुआ उड़ी जाएंगे ओ पाले सुआ उड़ी जाएंगे कव दिन पाले सुआ उड़ी जाएंगे कव दिन पाले सुआ उड़ी जाएंगे आरे कोई मती गरवु करोरे बेटन उपे आरे ले बोली आरे हुई जाएंगे कव दिन पाले सुआ उड़ी जाएंगे पाले सुआ उड़ी जाएंगे कव दिन पाले सुआ उड़ी जाएंगे जिसको हम अपना पूत्र कहते हैं वो भी शादी होने के वाद पर तुमारा पुत्र नहीं रहेगा क्योंके पुत्र चार प्रगायते होते ही अरे कोई मती गरव करोरे बेटिन पे अरे आई सजनों ले जाएंगे कव दिन पाले सुआ उड़े जाएंगे कव दिन पाले सुआ उड़े जाएंगे क्यारें इनको हम अपनी बेटी बेटी कहते ही लेकर सादी होने के वाद भी एक दिन अपनी सुसराल के ले चली जाएगी आरे कोई मति गरव करोरे काया को आरे अगनी बीच जल जाएंगे कव दिन पाले सुआ उड़े जाएंगे पाले सुआ उड़े जाएंगे कव दिन पाले सुआ उड़े जाएंगे क्या बाद है अरे कोई मति गरव करोरे बाधनी को हाँ कोई मति गरव करोरे जाएंगे अरे घरे दबे रही जाएंगे कव दिन पाले सुआ उड़े जाएंगे पाले सुआ उड़े जाएंगे पाले सुआ उड़े जाएंगे पाले सुआ उड़े